आगेन Лİ नोर हम पार्ट एट में पढ़ने जा रहे हैं तॉर सफ मी talk मुफ य चूक्झ जो इंदेर आ तॉर्फ तर बेधिह और एक आप मेंद देडर होता है माँच होर्ण हो देख्या है और आप इसे जो फागडने वाला जो होल्डर होता है माउस होल्डर उसमें भी देखे होंगे क्या होता है इस हमारा जो टॉर्शन स्प्रिंग है इसके दोनों एंड में ऐसा हुक बना होता है यह हुक जो बना होता है यह क्या होता है इस पर लोड लगाते हो लोड कारण यहां पर क्या होता है त्विस्टिंग रौड लगा लगाने से वहां पर होता था हमारे डूक भी मारीघ two रूख समया पर quality स्फिट में जो आप लोड लगाओगी तो रेगूलर लीज्व रेडियस ऑफ करवचर चेंज होता रहता है ठीक है रेडियस ऑफ करवचर जैसे आप जितना इसको change when the twisting movement is applied to the spring thus the wire is under pure bending okay now according to am well am well duty amare the bending stress in a helical torsion spring made of round wire is according to will जो थे उन्होंने bending stress in helical torsion spring made of circular wire से बना है उसका bending stress उन्होंने बताया कि sigma B जो हमारा bending stress होगा वो किसके equal होगा यह वाल्स फैक्टर वाल्स स्ट्रेस फैक्टर इन्टू 32 M upon pi D cube उन्होंने यह बताया कि हमार जो bending stress होता है helical torsion spring का जो कि rounded है rounded wire से बना है उसका bending stress यह होता है अब यह हमने सोम में पढ़ा था strength of material जो हमारा subject था उसमें हमने पढ़ा था कि bending stress bending stress और fracture of formula हमारा बना था क्या बना था M upon I where M is a bending movement I is a movement of inertia is equal to bending stress this is the bending stress sigma B bending stress upon Y okay तो यहां से bending stress हमारा क्या हो जाएगा M को हमने अलग लिख लिए और Y उधर चला जाएगा तो Y upon I लिख सकते हैं चीक है और हम जानते हैं कि हमारा section of modulus होता है क्या होता है I upon Y होता है यहां पर क्या हो जाएगा sigma B is equal to M को वैसे ही रहने दो Y क्या होगा इसके लिए that is D by 2 okay D by 2 and movement of inertia of circular जो वायर है उसके लिए पाई बाई 64 इंटू डी का पावर 4 यह होता है न बी से डी कैंसल 1 एक डी टू 32 ठीक है फाइनल यह हमारा sigma B 32 M upon pi D cube आ जाएगा आप इसमें के कहां से आया के इस वाल्स फैक्टर ठीक है इसके बीच में करवचर का जो effect होगा उसके कारण हम यहां पर के कंसीडर कर रहें ठीक है तो यह हमारा इतना जो पाट था यह रफ में मैं समझाने के लिए आपको बताया हूं यहां तक हमने समझ गया है अब आगे बढ़ते हैं वेर वेर के क्या है वाल्स इस्ट्रेस फैक्टर वाल्स इस्ट्रेस फैक्टर है तो के की वैल्यू हमारा टॉर्सन स्प्रिंग के लिए क्या हो जाएगा पॉर्स इस्ट्रेस वाइर मांजस स्प्रिंग के लिए यह होता है क्या है हमारा यहां पे ऐंक स्प्रिंग कुसके इक क्कोल होता है है capital D upon small d capital D is a diameter of spring and small d is a diameter of spring wire okay and what is M M क्या है M है हमारा bending moment bending moment हमारा M है जो की bending moment क्या होता है जो हमारा load लग रहा है यहां पर जो load लग रहा है into perpendicular distance that is Y तो हमारा bending moment यहां क्या हो जाएगा W into Y ठीक है यह हो गया अब Y क्या है Y है distance distance of load from the spring axis okay Y हो गया है and last small d small d क्या है that is diameter of spring wire जो हमारे spring wires wire है इसका diameter इसका diameter यह ठीक है इतना हो गया अब इस equation को हमने बताया M bending moment W into Y होता है M की जगे है W into Y लिखी और एक नया equation बनेगा ठीक है तो क्या बनेगा हमारा sigma B is equal to finally जो हमारा बनेगा k into 32 w into y upon pi dq यह हमारा equation बना question number one okay now next अब क्या हमें deflection निकालना है and total angle of twist जो twisting हो रहा है total angle of twist क्या है और उसे हम बोलते है इस एंगुलर डिफ्लेक्शन एंगुलर डिफ्लेक्शन एंगुलर डिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा इस थीटा is equal to M L upon E I अब कहोगे आप यह question कहां आया एंगुलर एंगुलर अफ ट्विस्ट या एंगुलर डिफ्लेक्शन यह दो अब रफ में आपको कहां से आया है हम जानते हैं M upon I is equal to E upon R होता है और which is equal to sigma upon Y यह क्या है फ्रेक्शलर फ्रमूला बेंडिंग फ्रमूला बेंडिंग स्ट्रेस फ्रमूला के लिए ठीक है तो हम इस एक्विश्टन और इस से कंसीडर करते हैं ठीक है और यह आर क्या है हमारा और यहां पर आर जो है वह है radius of curvature क्या होता है co कि या होता है कि एसलेंट्ट अप्रफर०िकर क्लषे आ लिए थीडा कैसे हो नैDu Application नॉर्मल व्रिपूस्ट होने के बाद एक फ्यटा एंगल पर तुस्ट हुआ यह जो हमारा अर्क के जैंट और यह हमारा रेडियस तो ठीटा इसवाल एफ ट्यक्त क्या होता है आर्क पॉन्स यह हो गया अब यह पो करें आपップ थिता कि वेलिव nurse पूंस पूट करें और इसे हम लिख सकते हैं थीटा इस इक्वेल टू एम इंटू पाई डी एन अपॉण ए और आई की जगह लिख सकते हैं मुमेंट फिनेश्ट रहे होता है सर्गुलर के लिए पाई अपॉण 64 बी का पावर फूर और थीटा इस इक्वेल टू 64 4 m dn upon e d4 यह हमारा angle of twist आ गया और angular deflection हमारे यह आ गया अब बोलोगे यह ल के जगह हमने पाई dn कैसे लिख दिया क्या है ल क्या है length of spring length of wire length of wire है क्या होता फर्मूला हमने पड़ा था that is pi d into number of tons यह होता है ना हमारा length of wire का formula यह क्या है यंग मॉडुलस यंग मॉडुलस यह क्या है हमारा यंग मॉडुलस आई क्या है moment of inertia जो की pipe on 64 d4 होता है circular के लिए ठीक है एन क्या है it is number of turn coil जो number of turns है yes number of turn वो है ठीक है तिया हमारा angular deflection निकल गया now अब हम बात करेंगे and deflection हमारा deflection होगा उसमें जो changes होंगे elongation होगा जो compression होगा जो भी deflection length को अब बड़ा या चोटा होगा spring हमारा लोड लगने पर वो क्या होता है deflection is equal to theta into L होता है हम जानते हैं यह सुरी ठीटा उपन वाई ठीटा उपन वाई क्योंकि यहां पर यहां पर जो हम डिस्टेंस लेरे सेंटर सेडिट इस वाई तो deflection is equal to theta into y ठीटा की value पूट करते हैं ठीटा की value आप पूट करेंगे तो 64 m dn upon ed4 into y यह हो गया हमारा deflection कितना changes हो रहा है spring में लोड लगाने के बाद उसका formula ओके यह तो हमने बात किया अगर हमारा spring का cross section जो होगा अगर वो circular हुआ तो अगर cross section जो हमारा होगा अगर वो square हुआ अगर वो rectangle हुआ तो उसके लिए हमारा bending stress और deflection क्या आएगा आए दखते हैं सीम ऐसे ही होगा बस मैं आपको डारेट बता रहा हूं कैसे निकलेगा ठीक है कि तो हम रखेंगे क्योंकि वे वाल्स कॉंस्टेंट है लेना ही पड़ेगा सिक्स एम अपॉन टी बी स्क्वाइर और सिग्मा बी इस एक्वेल टू के इंटू इस मुवमेंट को डबल इंटू आई लिख सकते हैं टी बी स्क्वाइर अब आप कहोगे यह के दो ठीक है यह अलग कहां से आए जैसे इसे पहले मैं ने बताया था इसे पहले वाले मैं बताया था कैसे निकलता है हम जानते हैं एक्सिस तो यहां पर सिग्मा क्या हो जाएगा सिग्मा को रहने दो वाई क्या हो जाएगा वाई तो हमारा बी अपॉन टू ओके विर्ट का ही तो वहाँ होगा और रेक्टेंगल की रिए हमारा मुट फिनिश से क्या होता है बी डी क्यूब अपन टू यहां पर क्या है इस टी बी क्यूब ऑपन टूल ओके तू इक वी से एक वी कैसे लुगा तो हमारा क्या जाएगा सिग्मा वीज इक्वल टू क्यूं अंपन क्या है इसके वांस फैक्टिर क्यूं इस सब्सक्शी करिए इस इसके बारे में शिट आइस इस गोल टूम एपन EI M तो हमारा वही रहेगा I के जगह डिट इस Pi D Pi D N L की जगह रखा हमने E I के जगह डिट T BQ अपॉन 2 यह हमारा फाइनल ठीटा जो आएगा वो हो जाएगा 12 Pi M D N upon E T BQ यह एंगलर डिट्लेक्शन हमारा आगया ठीक है एंगलर डिट्लेक्शन ही हो गया नौ डिट्लेक्शन क्या हो जाएगा लट इस डिट्लेक्शन ठीटा इंटु आई ठीटा की वैलु आप यहां रखें 12 Pi M D N अपॉन E T BQ into Y यह हो गया हमारा कितना डिट्लेक्शन हो रहा इस प्रिंग में उसका फर्मुला सेंप सेंप स्क्वाइर के लिए क्या करना है विन दे स्प्रिंग इसमेंड उसक्वाइर वायर विट इस साइट इक्वल डू यह इक्वेशन जो हमारे इक्वेशन आया है वहां ती के जगह आप बी कर दें किया वी कर दें आपका वो पूरा हो जाएगा for example सिग्मा भी के इंटू सम्डू। डवलू इंटू वाई अब टी के जगब मैं कर दूँ तो यह हो जाएगा बी kia हो गया बेंडिंग इस्ट्रेस हमारा हो गया ठीक है नौँ ठीटा क्या हो जाएगा 12 12 Pi M D N upon E T के जाएगा पर हम B रख देंगे तो यहां B Q B 4 हो जाएगा यह हमारा थीटा भी आ गया इंगुलर डिफ्लेक्षिन आ गया ओके नाव डिफ्लेक्षिन कितना आएगा इस थीटा इंटो आई होता है डिफ्लेक्षिन क्या हो जाएगा सेम 12 Pi M D N upon E B का पावर 4 into Y वह हो गया हमारा दिफ्लेक्षिन इन दा स्प्रिंग ओके यह हमारा दो टॉपिक था जब हमारा क्रॉश सेक्षिन अगर हमारा वायर का जो क्रॉश सेक्षिन अगर रेक्टेंगल हुआ तब हमारा क्या हो जाएगा और स्कॉयर हुआ वायर का क्रॉश सेक्षिन तब हमारा बेंदिंग स्ट्रेस अंगलर reflection of spring in spring क्या होगा ओके आपको अच्छे समझ में आया होगा डाउट्स क्लियर होंगे नाव थैंक यू